अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम maqsood और आप देख रहे हैं आपका अपना channel techie help tips YouTube channel art. किस तरीके से आप अपना YouTube channel art अट्रैक्टिव बना सकते हैं, जैसा कि कुछ इस तरीके से। अगर आप बनाना चाहते हैं channel art तो आपको ना तो कोई सॉफ्टवेयर की जरूरत है और ना ही बहुत ज्यादा एडिटिंग सीखने की जरूरत है, और आप आसानी के साथ विद इन 10 मिनट एक अच्छा YouTube channel art बना सकते हैं। बस आपको जाना है गूगल क्रोम ब्राउजर पे और ऑनलाइन ये काम आसानी के साथ आप कर पाएंगे। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आप मेरे एक नए व्यूअर हैं, अगर आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, वीडियो पॉज करके आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन पे जरूर क्लिक करें मेरे वीडियोस के लेटेस्ट नोटिफिकेशन अपडेट पाने के लिए सबसे पहले। बस इंतजार हुआ खत्म, आइए देखते हैं किस तरीके से आप अट्रैक्टिव YouTube channel art बनाएंगे, वो भी ऑनलाइन।
तो जी हाँ दोस्तों, जैसा कि आप देख सकते हैं मेरी स्क्रीन पे ये है मेरा youtube का channel art जो कि अभी-अभी मैंने बनाया है और मैं आपको कुछ इसी तरीके से youtube का channel art बना के दिखाऊंगा कि किस तरीके से आप ऑनलाइन YouTube channel art बना सकते हैं। आप देख सकते हैं कि मैंने ओपन कर रखा है गूगल क्रोम ब्राउज़र और यहाँ पे मैं टाइप करूँगा उस वेबसाइट का नेम जिसका नाम है canva। Canva एक बहुत ही अच्छी वेबसाइट है जहां पे आप ऑनलाइन क्रिएट कर सकते हैं YouTube channel art थंबनेल। लेकिन यहाँ पे हमें क्रिएट करना है channel art. तो जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे बहुत सारी कैटेगरीज आपको दिख जाती हैं, आप किसी भी कैटेगरीज में जा सकते हैं। आप यहाँ पे सिंपली टाइप कर सकते हैं YouTube channel art. तो जैसे आप टाइप करेंगे YouTube channel art, आप देखेंगे आपके पास यहाँ पे YouTube channel art का ऑप्शन दिख जाएगा। आप जैसे इस पे क्लिक करते हैं YouTube channel art पे, तो आपके पास मल्टीपल जो है यहाँ पे टेम्पलेट्स आते हैं। आप इनमें से कोई भी टेम्पलेट को सिलेक्ट कर सकते हैं। लेकिन अभी क्या है, हमें एक channel art बनाना है तो हमें अपना कस्टम channel art बनाना होगा। तो हम ब्लैंक सिलेक्ट करेंगे और आएंगे, हम क्लिक करेंगे create blank YouTube channel art. जैसे ही हम इस पर क्लिक करते हैं आपके सामने क्या होगा, एक विंडो खुलेगी जिसमें आपके सामने बहुत सारी चीज़ें ओपन हो जाएंगी। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे ये ब्लैंक विंडो खुल चुकी है। अब हमारा स्टेप यहाँ पे होगा channel art क्रिएट करने का, किस तरीके से हम channel art क्रिएट कर सकते हैं। लेफ्ट साइड में आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको बहुत सारी चीज़ें दिख रही हैं, जैसे कि अपलोड, फोटो, एलिमेंट, टेक्स्ट, ये वो ऑप्शंस हैं जो यहाँ पे अवेलेबल हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं और इनमें से आप चूज कर सकते हैं। और जो आप जैसे कि टेक्स्ट चूज करेंगे तो आपको नंबर ऑफ टेक्स्ट यहाँ पे दिख जाएंगे, एलिमेंट चूज करेंगे तो आपको एलिमेंट बहुत सारे यहाँ पे दिख जाएंगे। सबसे पहला काम हमारा क्या होगा, सबसे पहला काम हमारा ये होगा कि YouTube channel art बनाने के लिए एक हम इमेज डाउनलोड करेंगे। कहाँ से, पे जाके हम यहाँ पे लिखते हैं YouTube channel art या टेम्पलेट ही हम डाल देते हैं या फिर art साइज हम डाल देते हैं। जैसे ही हम डालेंगे आप देखेंगे यहाँ पे ये आपके पास इमेज आ जाती है। हमें क्या करना है, इसी इमेज को करना है डाउनलोड। तो मैंने कर लिया है डाउनलोड। अब हमें करना है अपलोड पे आके इसको अपलोड। हम आते हैं अपलोड पे और क्लिक करते हैं यहाँ पे डिवाइस पे। जैसे ही हम डिवाइस पे क्लिक करते हैं, मैंने डाउनलोड में वो इमेज रख रखी है, मैं आपको दिखाता हूँ। यहाँ पे आके सबसे पहला काम हमें इस इमेज को अपलोड करना है और अपलोड करने के बाद इसको हमें यहाँ पे पुट करना है। अब हम क्या करेंगे, यहाँ पे आप देख सकते हैं ये इमेज आ चुकी है, ऑलरेडी मैंने पहले कर लिया था जिसकी वजह से यहाँ पे दिखाई पड़ रही है। अब यहाँ पे ये इमेज आ जाती है। उसके बाद मैं क्लिक करने के बाद इस इमेज को ड्रैग करता हूँ और यहाँ पे प्रॉपर सेलेक्ट कर लेता हूँ। अब आप देख सकते हैं ये इमेज यहाँ पे आ चुकी है। अब दूसरा स्टेप हमारा क्या होगा, यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे कुछ चीजें हैं जो डिफाइंड है, जैसे कि जो ये बार यहाँ पे दिख रहा है, मतलब ये desktop मैक्स है। यहाँ तक अगर आप अपने channel art को रखेंगे तो ये टैबलेट पे होगा और यहाँ तक अगर आप रखेंगे तो ये क्या होगा, आपका डिफाइंड होगा मोबाइल फोन के लिए। सबसे पहले हम आएंगे कहाँ पे, फाइल पे, और यहाँ पे हम करेंगे शो रूलर्स। जैसे हम क्लिक करेंगे आप देखेंगे आपके दोनों साइड पे रूलर यहाँ पे दिख जाते हैं। आप देख सकते हैं यहाँ पे आप जैसे ले जाते हैं यहाँ पे एक एरो बन जाती है अप एंड डाउन, आप इस पे सिलेक्ट करेंगे और यहाँ पे सिंपली ऐसे मिनिमाइज करेंगे और आप चूज करेंगे। इसी तरीके से फिर एक बार आएंगे और यहाँ पे चूज करेंगे। उसके बाद क्या करेंगे, यहाँ पे आएंगे, कुछ इस तरीके से चूज करेंगे, then यहाँ पे चूज करेंगे, यहाँ पे चूज करेंगे, उसके बाद फिर आएंगे यहाँ पे इस तरीके से हम चूज करेंगे। अब आप देखेंगे क्या हो गया, आपकी जो कैटेगरी है वो डिफाइंड हो गई, टैबलेट की कैटेगरी डिफाइंड हो गई, desktop की हो गई और आपकी मोबाइल फ़ोन की हो गई। अब हमें करना है इस इमेज को डिलीट। अभी हम क्या करेंगे, इस इमेज को डिलीट करेंगे। यहाँ पे आप देख सकते हैं एक ऑप्शन आपको दिख जाता है डिलीट का, और मैं इसको डिलीट करता हूं। तो आप देख सकते हैं मेरी इमेज डिलीट हो चुकी है और मेरी कैटेगरी डिफाइंड हो गई है कि यहाँ पे मेरा क्या होगा, यहाँ पे मेरा desktop मोड फुल होगा, यहाँ पे टैबलेट के लिए, यह है मोबाइल फ़ोन के लिए, और मुझे इसी के बीच में यहाँ पे रखना है। मैं आपको फिर से एक बार दिखा देता हूँ। हमें जो अपना channel art रखना है वो इसी में रखना है जहाँ पे लिखा हुआ है text and logo save here. तो मैं डिलीट करता हूं। अब बारी आती है चूज करने की, कौन सा आप चूज करेंगे यहाँ पे, थीम कह लूं या फिर मैं इमेज कह लूं, जो भी आप कह सकते हैं कि यहाँ पे क्या आप चूज करेंगे। तो यहाँ पे ये देख सकते हैं, ये मैं चूज करूंगा। यहाँ पे जैसे मैं यहाँ पे लगाता हूं आप देख सकते हैं ये लगने के बाद क्या हो गया, कंप्लीट मेरा एरिया जो है पूरा का पूरा दिखने लगा। अब मुझे यहाँ पे एक एक करके सारी चीज़ों को लगाना होगा। तो मैंने यहाँ पे एक फ़ोटो अपलोड कर लिया है। सबसे पहले मैं क्या काम करूँगा, सबसे पहले यहाँ पे फ़ोटो लूँगा और उसके बाद फ़ोटो को क्या करूँगा, फ़ोटो को एडजस्ट करूँगा। तो जैसे कि आप देख सकते हैं कि मैं यहाँ पे फ़ोटो ले चुका हूँ और एडजस्ट कर रहा हूँ। मुझे थोड़ा सा बड़ा और करना है। ये प्रॉपर मेरी फ़ोटो यहाँ पे दिखने लगी है। अब उसके बाद इसके अलावा मैं क्या कर सकता हूँ, इसके अलावा मैं ये करूँगा कि यहाँ पे मुझे लेना है टेक्स्ट। मैं यहाँ पे टेक्स्ट पे आऊँगा और टेक्स्ट पे मैं क्या करूँगा, मैं सिंपल यहाँ पे एक टेक्स्ट लूँगा जो कि ऐड सब हेडिंग का होता है और यहाँ पे मैं लिख दूंगा techie help tips. अब उसके बाद इसको सिलेक्ट करेंगे। इसको सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं कि आपको मल्टीपल ऑप्शंस दिख जाएंगे। जैसा कि मैं यहाँ पे सिग्नेचर के लिए ये इस्तेमाल कर सकता हूँ, या फिर ये इस्तेमाल कर सकता हूँ, या फिर ये इस्तेमाल कर सकता हूँ। तो मैं यहाँ पे ये इस्तेमाल करूँगा। कलर इसका मैं यहाँ पे चेंज करके मैं कर देता हूँ येलो। तो आप देख सकते हैं ये कलर हो गया येलो। अब उसके बाद हमारा दूसरा स्टेप क्या होगा, दूसरा स्टेप मेरा ये होगा कि मैं किस तरीके से और क्या कर सकता हूँ। मैं आपको मिनिमाइज करता हूँ, दिखाता हूँ यहाँ पे क्या है। मैंने और भी चीज़ें लिया हुआ है, जैसा कि बहुत सारे आइकन्स यहाँ पे ले रखे हैं। तो अब यहाँ पे देखिए आइकन्स लेने से पहले सबसे पहले इस इमेज पे क्लिक करना है, एडजस्ट पे आप आएंगे, थोड़ा सा सैचुरेशन इसका बढ़ा देंगे तो इमेज थोड़ी सी और आपकी क्वालिटी जो उसकी होती है इंक्रीज हो जाएगी। दूसरी चीज़ क्या है, एलिमेंट पे मैं आऊँगा, एलिमेंट पे आपको दिखाता हूँ वो सारी चीज़ें यहाँ पे अवेलेबल है। यहाँ से आप आके सर्च भी कर सकते हैं। जैसे अगर आप गैजेट करते हैं तो गैजेट से रिलेटेड आपको बहुत सारी चीज़ें दिख जाती हैं। हाँ, ये ज़रूर है जो प्रो दिख रहा है आपको इसको यूज़ नहीं करना है, जहाँ पे फ्री दिख रहा है आपको इसी को इस्तेमाल करना है। तो अभी देख लीजिए मुझे क्या-क्या इस्तेमाल करना है। मुझे ये लैपटॉप इस्तेमाल करना है, मोबाइल फ़ोन करना है, ये घड़ी करनी है, उसके अलावा हेडफोन भी करना है। अब क्या करना होगा, आइए एक एक करके देखते हैं। यहां से मैं पिन करूंगा, थोड़ा सा इसको स्मॉल करूंगा, इसी तरीके से इसको भी करूंगा स्मॉल एंड ये नीचे लाएंगे। इसी तरीके से मोबाइल फ़ोन को भी करना है, नीचे लाएंगे, देन इसको भी छोटा करेंगे, नीचे लाएंगे। अब क्या करना होगा, अब एक चीज़ और भी है, यहाँ पे एक और मैंने लिया हुआ है, वो क्या है, वो है माउस। तो माउस में क्या करूंगा, माउस यहाँ पे लगा दूंगा। आप अपने एरो से भी left and right and up and down up कर सकते हैं। तो ये मैंने लगा दिया। अब यहाँ पे क्या है, मुझे वन बाय वन चीज़ें लगानी होगी, थोड़ा छोटा करना पड़ेगा। अभी कुछ चीज़ें मैं और आपको बताने वाला हूँ इसमें, और आप क्या कर सकते हैं, जो इसके कलर है, क्या आप कलर चेंज कर पाएंगे, तो यस, आप इसके कलर को भी चेंज कर सकते हैं। थोड़ा सा बड़ा कर देता हूँ और अच्छा लगेगा ये। अब जैसे कि देखिए ये क्लॉक है, या सॉरी, अब जैसे कि देखिए ये स्मार्ट वॉच है, अगर मुझे इसका कलर चेंज करना है तो मैं इसको कर सकता हूँ कुछ इस तरीके से। जो इसका ब्लैक है मैं कुछ और कलर चेंज कर सकता हूँ। अगर आप करना चाहते हैं तो आप ऐसे कर सकते हैं। इसी तरीके से आप जो देख रहे हैं यहाँ पे येलो है, तो आप कोई और भी कलर कर सकते हैं। तो ये रही चीज़ें कि ये आपके प्रॉपर वे में आ गई चीज़ें। अगर आप इसके फॉन्ट को बढ़ाना चाहते हैं तो आप बढ़ा सकते हैं। ये देख लीजिए, आप इस तरीके से कुछ फॉन्ट को बढ़ा सकते हैं। और इसमें आप क्या कर सकते हैं, ये तो रहा मोबाइल का व्यू, जो आपका मोबाइल के व्यू पे ये इतना दिखाई पड़ेगा। अगर आप नहीं समझ पा रहे हैं तो मैं आपको दिखा देता हूं कि कैसा दिखता है। यहाँ पे जैसे कि देखिए मेरा चैनल है, अगर मैं अपने चैनल को ओपन करता हूं तो मेरे चैनल पे किस तरीके से दिखता है मैं आपको वो दिखा देता हूं।
यहाँ पे आप देख सकते हैं ये मेरा मोबाइल का फॉर्मेट है, यहाँ पे मोबाइल के लिए दिखता है, लेकिन अगर इसके आगे की बात करें तो मेरा अगर कंप्यूटर पे खोलूंगा तभी ऐसा दिखेगा, अदरवाइज मोबाइल पे सिर्फ दिखेगा Techie Help Tips और ये नीचे के लोगो और मेरा यहाँ पे इमेज दिखेगी। अब यहाँ पे जो इसको मैंने बनाया है किस तरीके से बनाया है आइए मैं आपको दिखाता हूँ। आपको सिंपल कुछ नहीं करना है, आपको यहीं पे आना है और आप देखेंगे कि आपको यहाँ पे एक एरो दिख जाता है और एरो आप यहाँ टाइप करके भी ले सकते हैं। अगर आपको नहीं समझ में आ रहा है तो आप यहाँ पे एरो टाइप करेंगे तो आपको बहुत सारे एरो यहाँ पे देखने को मिल जाएंगे, आप इनमें से चूज कर सकते हैं। तो मुझे क्या करना है, ये एरो लेना है, उसके बाद फ्लिप पे आना है और यहाँ पे इसको चेंज कर देना है, इसकी फ्लिप की डायरेक्शन। उसके बाद हल्का सा इसको क्या करना है, टर्न करना है, then इसको क्या करना है, थोड़ा सा छोटा करना है और यहाँ पे लाके इस तरीके से कुछ लगा देना है। और यहाँ पे फिर मुझे जाना है कहाँ पे, टेक्स्ट पे, और सिंपल लाइन से लेना है और यहाँ पे लिख देना है लाइक। आप इसके कलर के फॉन्ट को चेंज कर सकते हैं, अगर आप इसको रखना चाहते हैं तो वेल एंड गुड, अदरवाइज यहाँ पे आइए और आप इसको सिंपल क्या करिए, आप कुछ इस तरीके से चेंज कर दीजिए। तो क्या होगा कि आपका ये चेंज हो जाएगा। और यहाँ पे आप इसको फॉन्ट के साइज को आप मान लीजिए 64 रख दीजिए ताकि आपको ये देखने में भी अच्छा लगे। तो देख सकते हैं यहाँ पे ये भी चीज़ बन गई और यहाँ पे ये भी आ गया और channel art आपका क्रिएट हो गया। लेकिन अभी आपको एक डाउट ये लग रहा होगा कि जो ये लाइन दिख रही है, लाइन कैसे हटेगी, पहली बात। दूसरी बात, क्या जब मैं इस इमेज को डाउनलोड कैसे करना होगा और क्या उसमें लाइन दिखेगी या नहीं दिखेगी, तो मैं आपको बता दूं बिल्कुल भी ये लाइन नहीं दिखने वाली है। जब आप इमेज को डाउनलोड करेंगे तो सिर्फ आपकी सिंपल इमेज ही दिखने वाली है। अब यहाँ पे एक सवाल ये पैदा होता है कि क्या आप इसको अपने सिर्फ लैपटॉप पे इस्तेमाल कर सकते हैं, वेब पे, या फिर अपने मोबाइल फ़ोन पे भी इस्तेमाल कर सकते हैं? तो जी हाँ, मैं आपको बता दूं कि आप अगर canva को यूज़ करना चाहते हैं अपने फ़ोन पे तो आप बिल्कुल canva को अपने फ़ोन पे भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और आपको सिंपल कुछ नहीं करना है, आपको प्ले स्टोर पे जाना है और प्ले स्टोर पे जाने के बाद आपको सिर्फ और सिर्फ यहाँ पे canva लिखना है, आपको canva का ऐप भी दिख जाएगा और आप उसको इंस्टॉल कर सकते हैं। जैसा कि ये देखिए, ये है canva ऐप। अब यहाँ पे एक चीज़ और भी है जो कि मुझे बहुत अच्छी लगती है इसमें canva में, वो ये है कि जितने भी इमेजेस को आप अपलोड करते हैं वो आपकी हमेशा अपलोड रहती है। आप कहीं पे भी हैं अपने मोबाइल फ़ोन को खोलिए और आप उसको इस्तेमाल कर सकते हैं, मतलब कि रीयूज़ कर सकते हैं। ये मुझे बहुत ही ज़्यादा अच्छी चीज़ लगती है और इसमें फीचर इतने ज़्यादा हैं जिसका इस्तेमाल आप कर सकते हैं। एलिमेंट में आप जाके नंबर ऑफ चीज़ें आप यहाँ पे लगा सकते हैं, आपको डाउनलोड करने की ज़रूरत नहीं होती, आपको बैकग्राउंड फ्री बैकग्राउंड मिल जाते हैं, फ्री इमेजेस मिल जाती हैं और आपको बहुत सारी थीम्स मिल जाती हैं जहाँ पे आप उस थीम का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं, अगर आपको कस्टम नहीं करना है या फिर आपको ब्लैंक थंबनेल का इस्तेमाल या फिर आपको ब्लैंक channel art का इस्तेमाल नहीं करना है तो आप इसका भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो अब आइए देखते हैं कैसे डाउनलोड करेंगे इसको। तो आपको आना है डाउनलोड ऑप्शन पे। जैसे ही आप डाउनलोड पे क्लिक करते हैं आप देखते हैं यहाँ पे आपके सामने एक पीएनजी का ऑप्शन दिखता है, उसके अलावा यहाँ पे डाउनलोड का ऑप्शन दिख जाता है। तो बाय डिफॉल्ट आपको पीएनजी पे रखना है और डाउनलोड पे क्लिक करना है। जैसे ही आप क्लिक करते हैं डाउनलोड पे, देखेंगे नीचे यहाँ पे डाउनलोड स्टार्ट हो चुका है और थोड़ी देर में आपको यहाँ पे दिख जाएगी कि ये इमेज हो चुकी है डाउनलोड। जैसा कि आप देख सकते हैं इमेज डाउनलोड हो गई। अब इसको ओपन करते हैं और इसकी क्वालिटी देखते हैं क्या इसमें लाइन आ रही है और क्वालिटी कैसी है। तो आप देख सकते हैं लाइन बिल्कुल भी नहीं आ रही है। क्वालिटी अगर मैं बात करूं, अगर मैं इसको जूम करूं तो देखिए आप कि इतना जूम करने के बावजूद अब जाके थोड़ी सी फटती है। अगर मैं इतना रखूं तो बिल्कुल भी ऐसा लगता है कि नॉर्मल इमेज है, बल्कि हाई रेजोल्यूशन की इमेज है। लेकिन ये आपको सिंपल फ्री में मिल रही है और आपको बस अपना दिमाग थोड़ा सा लगाना है और टूल सारे अवेलेबल हैं, बस क्रिएट करना है। तो ये रहा सिंपल और आसान तरीका। इस तरीके से अपना आप YouTube channel art create कर सकते हैं। तो अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया हो, इसको लाइक ज़रूर करें और आप भी ट्राई करें। और आप अगर एक क्रिएटर हैं तो आपके लिए काफ़ी अच्छी साबित हो सकती है।
तो जी हाँ दोस्तों, अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया हो, इसको लाइक जरूर करें, अपने दोस्तों को शेयर करें, बताएं, ताकि आपके दोस्त भी इस तरीके से अपना YouTube channel art create कर पाएं। और अगर आपने मुझे अभी तक फॉलो नहीं किया इंस्टा, फेसबुक और ट्विटर पे, तो मुझे फॉलो कर ले। मेरी आईडी है techie help tips. और अगर आप मुझे फॉलो करना चाहते हैं ट्विटर पे तो फॉलो कर सकते हैं हेल्प अंडरस्कोर टेकी।